हाँ जी भैया, अगर आप मेरे वीडियोस काफ़ी टाइम से देखते आ रहे हो तो आपको पता होगा कि आज से आठ महीने पहले मैंने अपने चैनल पे जोक्स फ़ोन ऐप का रिव्यू किया था।
जी।
लेकिन अगर आप इस चैनल पे नए हो और आपके कुछ भी पल्ले नहीं पड़ रहा है कि मैं क्या बात कर रहा हूँ तो मैं आपको बता दूं कि जोक्स फ़ोन एक ऐसा एप्लीकेशन है जिसका यूज़ करके आप किसी को भी कॉल करके उसके साथ प्रैंक कर सकते हो, लेकिन उसमें ना ही आपका नंबर जाएगा और ना ही आपको कुछ बोलने की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन फिर भी सामने वाले बंदे का पोपट बन जाएगा।
What? How?
तो पहले आप ये एग्जाम्पल सुन लो, फिर बताता हूँ कैसे।
हेलो।
हाँ हेलो।
कौन?
मैं पिज़्ज़ा डिलीवरी के लिए बोल रहा हूँ और मुझे आपका पता नहीं मिल रहा। ये कौन सा रास्ता है?
कौन सा रास्ता चाहिए?
जी हाँ, आपने तीन मीडियम साइज़ पिज़्ज़ा और तीन कोक ऑर्डर किया था। मैं बिल्कुल पास में हूँ, लेकिन आपका पता समझ नहीं आ रहा।
अच्छा। अच्छा।
क्या आप वहाँ पहुँचने में मेरी मदद कर सकते हैं?
अच्छा। है? हेलो।
क्या?
अब देखो इस एप्लीकेशन में ना कुछ प्री रिकॉर्डेड साउंड्स होते हैं जिसे आपको चूज करना है एंड then यहाँ उस बंदे का नंबर टाइप करके प्ले प्रैंक कॉल पे क्लिक कर दो। एंड ये साउंड इतने ऑथेंटिक होते हैं कि सामने वाला बंदा उस कॉल को इजीली पकड़ ही नहीं सकता है। एंड कॉल एंड होने के बाद आप उसके रिकॉर्डिंग को यहाँ से सुन भी सकते हो, लेकिन इस एप्लीकेशन के साथ क्रेडिट की समस्या थी जिसका समाधान लेके मैं आ गया हूँ। अब देखो इसका सिंपल सा फंडा है, जब आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करोगे तो आपको बाय डिफॉल्ट एक क्रेडिट देखने को मिल जाएगा, लेकिन अगर आप अपने गूगल अकाउंट से यहाँ पे लॉगिन करते हो तो आपको एक और एक्स्ट्रा क्रेडिट देखने को मिल जाता है जो कि मुनासिब है। एंड आप मल्टीपल जीमेल से लॉगिन करके भी यहाँ पे क्रेडिट अर्न कर सकते हो, लेकिन इन सब के अलावा जो यहाँ पे एक ट्रिक है वो बेहद कमाल का है। तो इसे अप्लाई करने के लिए आपको ऐप क्लोनर ऐप को इंस्टॉल करना होगा एंड जो वर्जन मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ आपको भी सेम वही वर्जन इंस्टॉल करना है, वरना ये ट्रिक काम नहीं करेगा। तो आप इस ट्रिक को अप्लाई करने से पहले मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और वहां से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। खैर एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद आपको इसे ओपन करना है एंड then यहाँ से जोक्स फोन को चूज कर लेना है। फिर सबसे पहले यहाँ से इस ऐप के नेम को चेंज करना होगा सो that आप सेम नेम देख के कंफ्यूज ना करो। फिर आपको थोड़ा स्क्रॉल करना है एंड यहाँ इस प्रिवेसी ऑप्शन पे क्लिक कर दो। उसके बाद आपको यहाँ पे चेंज एंड्रॉइड आईडी का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको उस पर क्लिक करके यहाँ रैंडम को चूज कर लेना है एंड then okay पे क्लिक कर दो। उसके बाद यहाँ second option change I M E I पे क्लिक करके हाइड पे क्लिक कर देना है एंड then again okay पे क्लिक कर दो। फिर थोड़ा स्क्रॉल करने के बाद यहाँ इस option change wifi MAC address पे क्लिक करके यहाँ पे भी हाइड ऑप्शन को चूज कर लेना और बस आपका काम हो गया। अब आपको बैक आके स्टिक मार्क के ऑप्शन पे क्लिक करके एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है और बस आपको क्रेडिट प्राप्त हो जाएगा एंड आप इस प्रोसेस को इसी तरह रिपीट करके मजे ले सकते हो। तो बहुत ही सही ट्रिक है, डेफिनेटली इसे ट्राई करना। तो बस इसी के साथ आज मैं आपके लिए नौ काफ़ी शानदार Android apps and tricks लेके आ गया हूँ, जिसे देखने के बाद आप यही बोलोगे।
वेरी गुड बेटा।
और आपसे यही उम्मीद है कि आप वीडियो को लाइक करने में भी पीछे नहीं रहोगे। तो जल्दी से आगे बढ़कर दो घंटे के अंदर इस वीडियो पे 1700 के लाइक टारगेट को कंप्लीट कर दीजिए। अपना पूरा जोर लगा दो, लेकिन लाइक टारगेट जल्दी से कंप्लीट करवाओ। फिलहाल कार्यक्रम शुरू करते हैं। तो भैया sit back, relax and watch the video till the very end. हाँ जी भैया, अभी रिसेंटली एक न्यूज़ आई थी जहाँ पे काफ़ी सारे यूजर्स अपने एंड्रॉइड फोन में इमरजेंसी नंबर डायल नहीं कर पा रहे थे। तो जब इन्वेस्टिगेशन हुआ तो पता चला कि उन सारे यूजर्स के फोन में माइक्रोसॉफ्ट टीम ऐप इंस्टॉल था, जिसने उन सारे फोन में एक बग ट्रिगर कर दिया, जिसकी वजह से उनका फोन फ्रीज हो गया और वो डायल बटन प्रेस नहीं कर पा रहे थे। अब देखो, ये जरूरी नहीं है कि ऐसे बग सिर्फ इसी ऐप की वजह से हो, या ये भी जरूरी नहीं है कि सिर्फ यही बग सामने आए। प्रॉब्लम कुछ भी हो सकता है। हो सकता है कि कोई दूसरा ऐप जो आपके फोन में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है वो कोई बग क्रिएट कर रहा हो एंड वो कहीं ना कहीं इंटरनली आपके फोन पे अफेक्ट छोड़ता है। तो इस चीज से बचने के लिए आप phone account abuse detector app का यूज कर सकते हो, जो आपको ये बताएगा कि आपके फोन में कोई ऐसा ऐप तो इंस्टॉल नहीं जो ऐसे बग्स ट्रिगर कर रहा है। तो ग्राउंड लेवल पे खुद से प्रॉब्लम डिटेक्ट करके उसे सॉल्व करने के लिए ये एप्लीकेशन सबसे बेस्ट है। हाँ जी भैया, एंड्रॉइड फोन में काफी सारे ऐसे सेटिंग्स होते हैं जिससे अगर आप इनेबल कर दो ना तो आपका फोन एकदम रॉकेट के माफिक काम करेगा। लेकिन ये सब सेटिंग्स ऐसे जगह पे छिपे होते हैं जिनके बारे में हमें जल्दी पता ही नहीं चलता है। लेकिन एक सेटिंग्स के बारे में मैंने पता कर लिया है एंड वो है हाई परफॉर्मेंस मोड।
तुम्हें कैसे पता चला?
तो इसे इनेबल करने के लिए आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आना है एंड then यहाँ स्क्रॉल करके बैटरी ऑप्शन पे क्लिक करो। अब यहाँ पे आपको एडवांस सेटिंग्स का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको उस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ से इस ऑप्शन हाई परफॉर्मेंस मोड को इनेबल कर दो और बस आपका काम हो गया। अब ये ऑप्शन इनेबल करने के बाद आपके फ़ोन का बैटरी कंजम्पशन इंक्रीज होने वाला है। तो बेसिकली ये ऑप्शन आपके काम में तब आएगा जब आप कोई हाई परफॉर्मेंस काम कर रहे हो, लाइक हेवी ग्राफिक्स के गेम खेलना या कोई ऐसा काम करना जहाँ पे नॉर्मल मोड लैक करे। तो ये सेटिंग्स कहीं ना कहीं आपके फ़ोन के इमेजरेबल पावर्स को इनेबल करता है। वैसे जब काम कंप्लीट हो जाए तो इस ऑप्शन को डिसेबल कर देना, वरना बैटरी इतनी जल्दी खत्म हुआ कि आप बोलोगे।
भाई हम तो शुरू होते ही खत्म हो गया यार।
वैसे यार अगर वीडियो में मज़ा आ रहा ना तो एक बार कमेंट में ये टाइप कर दीजिए।
अच्छा है, अच्छा है, वेरी गुड।
तो भैया जिस लिस्ट की नेक्स्ट एप्लीकेशन है एनीमो। तो ये बेसिकली एक open source private local storage utility application है एंड इसकी साइज सिर्फ 53 KB है। लेकिन इसके साइज पे मत जाना क्योंकि इसके काम को देख के आप एकदम शॉक होने वाले हो। तो सबसे पहले एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद आपको उस पर टैप एंड होल्ड करना है एंड then यहाँ इस ऐप इन्फो पे क्लिक करो, फिर थोड़ा स्क्रॉल करना है और यहाँ से इस option additional settings in the app पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शन शो हो जाएंगे, तो आपको सबसे पहले इसे इनेबल कर देना होगा और फिर यहाँ से इस एप्लीकेशन के लिए एक पासवर्ड सेट कर दो। पासवर्ड एटलीस्ट फोर डिजिट की होनी चाहिए और इतना करने के बाद अब आपको इस ऑप्शन लॉक स्टोरेज एक्सेस पे क्लिक कर देना है और बस आपका ये ऐप यूज करने के लिए रेडी है। अब आप यहाँ इस एप्लीकेशन में जिस किसी भी फाइल को स्टोर करोगे ना वो और दूसरे किसी भी फाइल मैनेजर में शो नहीं होगा। इसकी लुक नॉर्मल फाइल मैनेजर की तरह ही है, जिससे ये कहीं से भी दिखने में अनयूजुअल नहीं लगता है। एंड एक बार अगर आप किसी भी फोल्डर या फाइल को यहाँ इस ऐप में इंपोर्ट कर लेते हो then आप उसे सोर्स फाइल से डिलीट भी कर दो फिर भी वो फाइल यहाँ पे रहेगा ही। तो बहुत ही कमाल का स्टोरेज यूटिलिटी एप्लीकेशन है एंड ये ओपन सोर्स भी है, तो एक बार इसे डेफिनेटली से ट्राई कीजिएगा। देखो बॉस, जब आपको कभी किसी को कोई मैसेज एकदम सीक्रेटली सेंड करना होता है ना, then ऐसे केस में आप उस मैसेज को किसी ऐप की हेल्प से इनकोड करके सेंड करते हो सो that सिर्फ सामने वाला ही बंदा उसे डिकोड करके पढ़ पाए। लेकिन ये ट्रिक इतना पुराना हो गया है कि उस इनकोडेड मैसेज को देख के एक छोटा बच्चा भी बता देगा कि ये एक सीक्रेट मैसेज है जिसे डिकोड करके पढ़ा जा सकता है। एंड चांसेस आर कि वो उस मैसेज को पढ़ भी ले एंड पढ़ने के बाद वो आपसे ये कहे।
तू साला भोला दिखता है लेकिन है एकदम होशियार हो लुच्चा।
तो अगर आप भी अभी तक वही पुराने स्टाइल में मैसेज इनकोड करते आ रहे हो देन आप टेक्स्ट इमोजी वेबसाइट का यूज़ करके अपने किसी भी मैसेज को कुछ इस तरह इनकोड कर सकते हो कि अगर साक्षात एसीपी प्रद्युमन भी प्रकट हो जाए ना तो वो भी पता नहीं कर सकते कि वो सीक्रेट मैसेज है या कुछ और। तो ऐसा करने के लिए आपको यहाँ इस वेबसाइट पे आना होगा, फिर यहाँ पे अपनी श्रद्धा अनुसार एक मैसेज टाइप करो, उसके बाद उस मैसेज को प्रोटेक्ट करने के लिए आपको यहाँ एक पासवर्ड भी सेट करना होगा एंड then encrypt text पे क्लिक कर दो और बस आपका काम हो गया। वो मैसेज इमोजी के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा जिसे आप किसी के साथ भी शेयर कर सकते हो। उस मैसेज को पढ़ने के लिए उस इंसान को भी इस वेबसाइट पे आना होगा जहां उसे इस डिक्रिप्ट इमोजी पे क्लिक करना है और फिर यहाँ उस इमोजी को पेस्ट करके पासवर्ड एंटर कर देना है और बस इतना करते यहाँ पे एक्चुअल मैसेज शो हो जाएगा। तो दूसरों की आंखों में धूल झोंक के अपनी संगिनी से बात करने का ये सबसे बेस्ट तरीका है। देखो यार, जब कभी भी आप किसी वेबसाइट को सर्व करते हो तो काफी सारी वेबसाइट्स एड्स से भरी होती है और अगर आपको डर लगता है कि कोई गलत एड्स प्रेस ना हो जाए या फिर अगर आप उन सारे एड्स से परेशान हो तो क्रोम का ये सीक्रेट फीचर उन सारे एड्स को गायब कर देगा। आपको सिंपली यहाँ सर्च बार में टाइप करना है Chrome colon double slash flags, उसके बाद यहाँ सर्च बार में टाइप करो रीडर मोड एंड यहाँ से इस ऑप्शन रीडर मोड ट्रिगरिंग पे क्लिक कर दो और फिर इस ऑप्शन ऑल आर्टिकल्स पे क्लिक कर देना है और बस आपका काम हो गया। अब आप जब कभी भी किसी भी आर्टिकल को पढ़ोगे ना तो आपको यहाँ पे व्यू सिंप्लीफाइड पेज का एक ऑप्शन मिलेगा, तो आप उस पर जैसे ही क्लिक करते हो उस वेबसाइट के सारे एड्स गायब हो जाएंगे। खैर ये थोड़ा बेसिक सा फीचर है, लेकिन इसी में मैं आपको थोड़ा एडवांस फीचर के बारे में भी बता देता हूँ। तो उसके लिए आपको नेटिव अल्फा ऐप को इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये ऐप बेसिकली किसी भी वेबसाइट को एप्लीकेशन में कन्वर्ट कर देता है। आपको सिंपली यहाँ पे उस वेबसाइट का लिंक पेस्ट करके ओके पे क्लिक करना होगा और बस अब आपका ऐप रेडी है। लेकिन इतना ही नहीं, यहाँ सेटिंग्स पे क्लिक करके आप इस वेबसाइट के लिए डार्क मोड इनेबल कर सकते हो, एड ब्लॉक कर सकते हो, कुकीज डिसेबल कर सकते हो एंड और भी बहुत कुछ। तो काफी कमाल का एप्लीकेशन है, डेफिनेटली इसे इंस्टॉल करना। देखो यार, जब कभी भी हमें किसी भी अननोन नंबर से कॉल आता है तो उस वक्त हम ये डिसाइड नहीं कर पाते कि ये नंबर एक्चुअल में आपकी किसी जान पहचान वाले का या कोई टेली मार्केटिंग स्कैम है। अब ऐसे में इस चीज को पता करने के लिए हम ट्रू कॉलर के शरण में जाते हैं, लेकिन वहां पे भी काफी टाइम आपको एग्जैक्ट नेम पता नहीं चलता है क्योंकि ये apps क्राउड सोर्स डेटा पे रिलाई करते हैं। तो इसी वजह से काफी टाइम रियल नेम के बदले आपको कुछ इस तरह के नेम शो होते हैं। तो इसी चीज को ओवरकम करने के लिए telecom regulatory authority of India KYC based caller ID roll out करने वाली है। मतलब अब अगर आपको कोई भी अननोन नंबर से कॉल आता है तो उसका एग्जैक्ट नेम आपके फोन पे शो हो जाएगा एंड ये नाम केवाईसी बेस्ड होगा, तो फेक आइडेंटिटी का कोई चांस ही नहीं है। वैसे ये अपडेट आने वाले दो वीक में रोल आउट होना स्टार्ट हो जाएगा, तो कमेंट करके बताओ क्या आप इस अपडेट को लेकर के एक्साइटेड हो या नहीं। वैसे यार अगर आप अभी तक वीडियो देख रहे हो एंड अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो या वीडियो इन्फॉर्मेटिव लग रहा हो तो क्या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब किया या नहीं?
नहीं। मैं तो तेरे को राम समझता था, तू तो हरामी निकला।
तो प्लीज़ यार मेरे सोच को मत बदलो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए और हाँ वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा।
दो घंटे के अंदर एक हज़ार सात सौ के लाइक टारगेट को कंप्लीट करना है। हाँ जी, इस लिस्ट की नेक्स्ट एप्लीकेशन है वॉल क्लेमर। तो बेसिकली इस एप्लीकेशन का यूज करके आप अपने किसी भी फ्रेंड के फोन के वॉलपेपर को चेंज कर सकते हो, वो भी बिना उसके फोन को टच किए। तो मान के चलो कि आपके फ्रेंड के फोन में ये ऐप ऑलरेडी इंस्टॉल है, तो आपको उसे बस यहाँ से ऐड करना होगा एंड ऐसा करने से उसे बस फेसबुक की तरफ फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करना है और बस आपका काम हो गया। अब आप इस क्लेम के ऑप्शन पे क्लिक करके अपने गैलरी से कोई भी वॉलपेपर चूज कर सकते हो और उसे आप सेंड करके अपने किसी भी दोस्त के फोन के वॉलपेपर को चेंज कर पाओगे। और एक मजे की बात बताऊं, अगर आप अपने किसी भी फ्रेंड को मैसेज करते हो और वो आपके मैसेज को अवॉइड करने के लिए बहाना बनाता है कि वो काम में बिजी था इसीलिए मैसेज सीन नहीं कर पाया वगैरह वगैरह, देन ऐसे केस में आप उसे कुछ इस तरह वॉलपेपर मैसेज सेंड करो। अब ना चाह करके भी उसे आपको रिप्लाई देना पड़ेगा क्योंकि अब वो बिजी होने का बहाना नहीं मार सकता क्योंकि अब सब कुछ उसके सामने है। तो बहुत ही कमाल का एप्लीकेशन है जो संगनी से लेकर के कंजूस दोस्त सबको लपेट लेता है। देखो यार, एक बहुत ही कॉमन क्वेरी जो मैंने अपने वीडियो के कमेंट सेक्शन में रेगुलरली देखा है वो ये है कि भाई wifi हैकिंग के बारे में कुछ बता दो या फिर wifi हैकिंग सिखा दो। और इस तरह के कमेंट्स हमेशा टॉप पे रहते हैं क्योंकि इस पे नंबर ऑफ लाइक्स भी ज्यादा होते हैं एंड इन कमेंट्स को देख के मेरे मन में बस एक ही ख्याल आता है। तो देखो यार, दो चार चीजें बताऊंगा, ध्यान से सुनना।
हलवाई क्या?
तो सबसे पहली बात, इस तरह के वीडियोस यूट्यूब अलाउ नहीं करता है। दूसरी बात, आप जो प्ले स्टोर पे इस तरह के apps देखते हो ना, वो आपके कोई भी काम नहीं आएगा एंड इन apps में इवन इन ऐप परचेज भी होता है, जिससे कुछ भोले वाले लोग पैसे देख के उम्मीद रखते हैं कि कुछ हो जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं होता है। ऐसा करने के लिए एक प्रॉपर कोर्स होता है एंड ये कोई मैगी तो है नहीं जो दो मिनट में हो जाएगा। तो आगे से प्लीज ध्यान में रखिएगा कि ऐसे वीडियोज आपको यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगा और जो है उसके अंदर टॉपिक से हटके ही बात होती है। आप मेरे व्यूअर हो, आपको बताना मेरा काम है क्योंकि काफी लोग एक होप पाल लेते हैं जिससे होता कुछ नहीं है। तो आगे से प्लीज इस बात को ध्यान में रखना और अगर आप मेरी बात से अग्री करते हो तो कमेंट में बताओ कि मैं सही बोल रहा हूँ या नहीं। तो बस इतना ही था इस वाले वीडियो में। अगर वीडियो यहाँ तक देख लिए हो तो लाइक का बटन टूट जाना चाहिए और हाँ, सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है एंड बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर देना। तो आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक के लिए एक चुम्मेश्वरी भरा प्यार और हाँ, खुश रहो और खुशियाँ बांटते रहो।